Hello everyone, welcome to Pathway classes. So basically मैं आज आप सभी के साथ में वीडियो इसलिए शेयर कर रही हूँ because आप सभी को न्यूज़ मिल गई होगी कि N T A U G C NET की डेट शीट आ चुकी है। स्केड्यूल वाइज एनटीए ने अपनी डेट शीट रिलीज़ कर दी है। तो एग्ज़ाम के बेसिस पे अगर हम देखें तो सिक्स्थ को जो एग्ज़ाम है वो आपका स्टार्ट हो रहा है। सब्जेक्ट वाइज सब्जेक्ट कोड्स भी गिवन हैं, जैसे कि इंग्लिश आप देख सकते हैं, हिंदी स्टडीज़ है, ठीक है, डोगरी सब्जेक्ट है। तो जितने भी आपके लैंग्वेज सब्जेक्ट्स हैं उनके जो एग्ज़ाम्स हैं लगभग वो आपके फर्स्ट शिफ्ट में हैं। एंड साथ ही साथ सिक्स्थ को ही हिस्ट्री, आपका जर्मन, सिंधी जो एग्ज़ाम्स है वो सारे आपके सेकंड शिफ्ट में हैं। आप अपने अकॉर्डिंगली, अपने जो सब्जेक्ट्स के अकॉर्डिंगली यहाँ पे देख सकते हैं। नेक्स्ट देखिए आप सेवेंथ को भी आपका एग्ज़ाम है। सेवेंथ को जो एग्ज़ाम है वो यहाँ पे कॉमर्स का है, म्यूज़िक का है, राइट। तो बेसिकली आप यहाँ पे सारे जो भी एग्ज़ाम्स हैं उनको देख सकते हैं। लेबर वेलफेयर का है, राइट, कंप्यूटर साइंस का भी पेपर है सेवेंथ को शिफ्ट नंबर टू में। लगभग इस बार एनटीए ने जो शिफ्ट्स क्रिएट की हैं या जो सब्जेक्ट्स बना, जो सब्जेक्ट्स का एग्ज़ाम्स हैं वो एक ही शिफ्ट में करने की कोशिश की है। लास्ट अगर हम देखें लास्ट ईयर से तो उसमें क्या होता था कि हमेशा अलग-अलग शिफ्ट्स में एग्ज़ाम्स होते थे, बट इस बार एक ही शिफ्ट में यहाँ पे आपको सारे एग्ज़ाम्स कंडक्ट कराए जा रहे हैं, राइट। तो नेक्स्ट देख लीजिए, एट्थ को उसके बाद एग्ज़ाम है, सेवन्थ के बाद एंड then eighth को एग्ज़ाम है आपका। यहाँ पे बहुत सारी पंजाबी ये भी लैंग्वेजेस ही हैं। फिलोसफी आप देख सकते हैं, एजुकेशन सब्जेक्ट का है, पब्लिक एडमिनिस्ट्रेशन का है, तो उन सब के एग्ज़ाम शिफ्ट नंबर टू में है, राइट। नेक्स्ट अगर मैं देखूँ पॉलिटिकल का जो एग्ज़ाम है वो आपका इलेवेंथ का है। तो एट्थ के बाद सीधा इलेवेंथ को, इलेवेंथ दिसंबर को एग्ज़ाम है, तो उसमें शिफ्ट नंबर वन में ही है। जैसे चाइनीज़ हो गया, आपका कल्चर से रिलेटेड हो गया, कश्मीरी सब्जेक्ट हो गया, तो उनके भी एग्ज़ाम्स हैं जो कि आपके फर्स्ट शिफ्ट में ही हैं और इलेवेंथ को है। तो अपने जो भी सब्जेक्ट्स हैं आप लोग देख लीजिए जो जो आपके सब्जेक्ट्स हैं। नेक्स्ट यहाँ पर अगर हम देखें सो बेसिकली जो एग्ज़ाम्स की लिस्ट दी हुई है, then आपका जो एग्ज़ाम रहेगा वो उसके बाद ट्वेल्थ को है, इलेवेंथ के जस्ट उसके बाद ट्वेल्थ को एग्ज़ाम है। एंड ट्वेल्थ को जो एग्ज़ाम है वो आपका इकोनॉमिक्स है, उर्दू है, उड़िया है। तो यहाँ पे आप देख सकते हैं आपके जो भी एग्ज़ाम का स्केड्यूल है उसके अकॉर्डिंगली आप देख लीजिए जब भी आपका एग्ज़ाम है, और शिफ्ट वाइज भी यहाँ पर गिवन है, ठीक है। डेट शीट आ चुकी है, लेकिन जो स्केड्यूल है, एग्ज़ाम का स्केड्यूल है कि कहाँ पे आपका एग्ज़ाम होगा या फिर आ, किस सेंटर पे आपका एग्ज़ाम होगा, वो सारा कुछ आपको बाद में मिलता रहेगा, ठीक है। डेट शीट यहाँ पे आपको मिल चुकी है एनटीए के द्वारा।
सो नेक्स्ट अगर हम देखें थर्टीन को है, देन उसके बाद आपका फोर्टीन को एग्ज़ाम एंड हो रहा है। तो जितने भी एग्ज़ाम्स हैं वो हमें यहाँ पे समझ में आए हैं। तो सिक्स से लेकर फोर्टीन तक, जैसे कि, कि स्केड्यूल आपको पहले ही ऑलरेडी एनटीए ने दे दिया था, तो उसके अकॉर्डिंग ही है। सिक्स से फोर्टीन तक जितने भी एग्ज़ाम्स हैं स्केड्यूल वाइज और आपके एग्ज़ाम वाइज वो यहाँ पे एनटीए ने प्रोवाइड की है। और मैक्सिमम मैक्सिमम जितने भी आपके सब्जेक्ट्स हैं ना वो सारे ही आपके एक ही शिफ्ट में कंडक्ट किए जा रहे हैं। ऐसा नहीं है कि कॉमर्स का एग्ज़ाम एक शिफ्ट में है, देन उसके बाद सेकंड शिफ्ट में भी है, तो ऐसा ऐसा इस तरह का कोई भी हमने यहाँ पे स्केड्यूल वाइज नहीं देखा है। पहले ऐसा हुआ करता था, लेकिन इस बार एक ही शिफ्ट में सारे एग्ज़ाम्स हो रहे हैं। तो ये आप लोग ज़रूर देख लीजिएगा और अपने लिस्ट के अकॉर्डिंगली, अपने एग्ज़ाम के अकॉर्डिंगली जो भी आपके एग्ज़ाम है उसको प्रिपेयर कर लीजिए, बिकॉज़ आपको पता है टाइम बहुत ही लिमिटेड है। ट्वेंटी से ट्वेंटी टू डेज़ के अप्रॉक्सीमेटली आपके पास, मैक्सिमम ट्वेंटी फाइव डेज़ है, अगर हम देखें तो ट्वेंटी फाइव डेज़ आपके पास हैं। तो बीस से पच्चीस दिन आपके पास अवेलेबल हैं अभी प्रिपरेशन के लिए, तो आप लोग अपनी प्रिपरेशन को ऑनगोइंग कर सकते हैं। बाकी मैं आप सभी को बता दूं, मैं ट्वेंटियथ से मैराथन सेशन ले रही हूँ। सो मैराथन का भी आप पार्ट बन सकते हैं और मैराथन सेशन में हम क्विक रिवीजन करेंगे ताकि हमारा एक यूनिट कंप्लीट हो जाए वन डे के बेसिस पे। तो ट्वेंटी ट्वेंटियथ से हम स्टार्ट कर रहे हैं, टेन यूनिट्स हैं और हम उसको दस दिन में कंडक्ट करेंगे और उसमें हम सारे टॉपिक्स को डिस्कस करेंगे according to the unit. Okay, so अगर वीडियो अच्छी लगी है तो वीडियो को ज़रूर से लाइक कर दीजिएगा, वीडियो को शेयर कर दीजिएगा एंड चैनल को सब्सक्राइब कर दीजिएगा। Thank you so much.